दोस्तों, आप सभी लोगों को तो पता ही होगा कि हर एक LCD LED TV के अंदर एक ना एक motherboard ज़रूर होता है, चाहे वो कॉम्बो motherboard हो या पावर सप्लाई सेक्शन और motherboard अलग से हो, उसमें कोई नहीं फ़र्क पड़ता है, एक ना एक motherboard ज़रूर रहता है एलईडी टीवी के अंदर। तो आज की इस वीडियो में आपको ये बताऊंगा कि एक motherboard को ऑपरेट करने के लिए कितने टाइप्स के वोल्टेजेस की ज़रूरत पड़ती है और वो सारे वोल्टेजेस का वैल्यू कितना होता है। अगर आपके टीवी के अंदर इस टाइप का motherboard लगा हुआ हो या इस टाइप का लगा हुआ हो या इस टाइप का लगा हुआ हो, और हमारे पास और भी बहुत सारे motherboard है तो इस टाइप का लगा हुआ है, इसमें कोई नहीं फ़र्क पड़ेगा। इन सबको ऑपरेट करने के लिए कुछ बेसिक वोल्टेजेस की ज़रूरत पड़ती है। वो सारे बेसिक वोल्टेजेस क्या क्या है, उसका वैल्यू कितना है, कहाँ पे रहता है, सब कुछ आज के इस वीडियो के अंदर पूरा एक्सप्लेन आपको करूँगा। इसके बाद आपको पता चल जाएगा कि जब भी हमें कोई भी LCD LED TV को रिपेयरिंग करना है उस समय हमें कहाँ कहाँ पे कौन सा वोल्टेजेस की ज़रूरत पड़ेगी और वो सारे वोल्टेजेस अवेलेबल है या नहीं, इसके बारे में आपको पता चल जाएगा, जिसके ज़रिए आपको बहुत ही आसानी हो जाएंगे कोई भी LCD LED TV का motherboard को रिपेयर करने के लिए। तो वो सारे वोल्टेजेस को एक एक करके आपको मैं बता देता हूँ।
इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है JLC PCB ने। अगर आप कोई भी प्रोटोटाइप पीसीबी प्रिंट करवाना चाहते हो तो अपना गर्वर फाइल को यहाँ पे अपलोड कीजिए। उसके बाद अपने पीसीबी का सभी जो पैरामीटर्स है, जैसे कि हो गया कलर, क्वांटिटी, थिकनेस, साइज, ये सारे पैरामीटर सेट करके सिर्फ और सिर्फ दो डॉलर में आप ऑर्डर कर सकते हो अपने पीसीबी को। सबसे अच्छा पीसीबी और प्रीमियम क्वालिटी पीसीबी के लिए ओनली फॉर JLC PCB।
दोस्तों, अगर आप इन सारे वोल्टेज के बारे में जानकारी लेना चाहते हो तो आपको एक ही काम करना होगा। इस वीडियो को नीचे जो रेड बटन दिख रहा है उसके ऊपर आप प्रेस कर दीजिए कुछ। तो सबसे पहले दोस्तों हमारा जो बेसिक वोल्टेज होता है कि मेन सप्लाई वोल्टेज। देखिए दोस्तों, एक मेन सप्लाई वोल्टेज होता है, हमें सभी motherboard को ज़रूरत पड़ती है। हमारे हाथ में अभी ये motherboard है जिसका नंबर है, आप यहाँ पे देख सकते हो V S T fifty three U fifty two point two. इसको बोला जाता है यूनिवर्सल motherboard. लगभग जितने भी 24 इंच और उससे नीचे का यानी कि 20 इंच 24 इंच के आसपास साइज का एलईडी टीवी होता है उसके अंदर इस टाइप का motherboard लगा होता है। देखने में आपको स्ट्रक्चर ऐसा ही रहेगा, लेकिन उसका नंबर जो है अलग-अलग रह सकता है। देखिए यहाँ पे 52.2 लगा हुआ है और सेम टू सेम आपको यहाँ पे 56 पी एच छः सौ इकहत्तर, लेकिन दोस्तों इसका जो स्ट्रक्चर है आपको बिल्कुल सेम ही देखने को मिलेंगे। तो जब आपको स्ट्रक्चर सेम देखने को मिलेंगे तो इसका जो वोल्टेज और कॉमन जो वोल्टेजेस होता है वो भी सेम रहेगा। तो हमारा जो पहला जो वोल्टेज की चेक करना होता है जब हम लोग कोई भी टीवी motherboard को रिपेयर करने जाता हूँ, वो होता है मेन सप्लाई वोल्टेज। देखिए इस motherboard के अंदर यहाँ पे पावर सप्लाई सेक्शन है और यहाँ पे मेन motherboard सेक्शन है। तो हम लोग आज के इस वीडियो में सिर्फ मेन motherboard सेक्शन के बारे में ही बात करूंगा।
देखिए मेन motherboard सेक्शन को चलाने के लिए यूनिवर्सल motherboard को लगभग 12 वोल्ट की जरूरत पड़ती है। लगभग मतलब 90 परसेंट से ज़्यादा जो यूनिवर्सल motherboard होता है उसके अंदर हमें 12 वोल्ट की जरूरत पड़ती है। तो सबसे पहले आपको चेक करना होगा कि 12 वोल्ट आपके टीवी की motherboard के अंदर अवेलेबल है या नहीं। तो वो 12 वोल्ट आपको कहाँ पे चेक करना होगा, यहाँ पे देखिए मेन कैपेसिटर है आउट मतलब पावर सप्लाई के आउटपुट सेक्शन में यहाँ पे डबल डायोड लगा हुआ है। तो इस साइड में अगर देखेंगे तो आपको यहाँ पे लिखा मिल जाएंगे 12 वोल्ट। तो यहाँ पे आपको 12 वोल्ट मिल रहा है या नहीं, सबसे पहले आपको ये चेक करना होगा। ये होता है दोस्तों motherboard का मेन सप्लाई वोल्टेज। अगर ये नहीं रहेगा तो हमें आगे की कोई भी वोल्टेज आपको देखने को नहीं मिलेंगे। उसके बाद दोस्तों हमारा जो दूसरा मोस्ट कॉमन जो वोल्टेज होता है वो है स्टैंड बाई वोल्टेज। तो स्टैंड बाई वोल्टेज आपको चेक करना पड़ेगा मेन पावर सप्लाई चेक करने के बाद। अगर आपको अपने motherboard के अंदर main power supply 12 volt okay मिल रहा है तो उसके बाद आपको यहाँ पे 5 वोल्ट स्टैंड बाई वोल्टेज आपको चेक करना पड़ेगा। अगर यहाँ पे 5 वोल्ट आपको स्टैंड बाई वोल्टेज सही मिल रहा है तो आपको आगे का जो वोल्टेज है वो मेजरमेंट करना पड़ेगा। तो दोस्तों यहाँ पे एक और आप चीज़ ध्यान में रखना होगा, किसी किसी motherboard के अंदर जो खास करके ओरिजिनल जो ब्रांडेड टीवी होता है उसके अंदर जो motherboard लगा होता है उसके अंदर किसी किसी यानी कि बहुत ही कम ऐसा TV motherboard होता है जिसके अंदर 3.3 वोल्ट स्टैंड बाई वोल्टेज होता है। तो आपको ये बात ध्यान में रखना होगा। तो ये था दोस्तों हमारा जो मोस्ट दूसरा कॉमन वोल्टेज है स्टैंड बाई वोल्टेज, तो ये भी आपको चेक करना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों तीसरा जो वोल्टेज होता है वो सीपीयू वोल्टेज होता है। देखिए सभी जो motherboard होता है उसके अंदर एक सीपीयू यानी कि सेंट्रल प्रोसेसिंग जो यूनिट होता है, जो मेन प्रोसेसर होता है उसको सीपीयू बोला जाता है। देखिए इस motherboard के अंदर ये रहा हमारा सीपीयू, तो इसका वोल्टेज आपको चेक करना पड़ेगा। तो सीपीयू वोल्टेज को दोस्तों कोर वोल्टेज भी बोला जाता है, जिसका वैल्यू होता है 1.2 वोल्ट। और किसी किसी motherboard के अंदर आपको 3.3 वोल्ट भी मिल सकता है। अगर बहुत ही पुराना motherboard है तो उसके आपको 3.3 वोल्ट मिल सकता है। लेकिन दोस्तों जितने भी यूनिवर्सल motherboard होता है इस टाइप का, जैसे मैं आपको इस वीडियो को स्टार्टिंग में ये सारे motherboard दिखाया, इन सारे motherboard के अंदर जो कोर वोल्टेज यानी कि जो सीपीयू वोल्टेज होता है वो 1.2 वोल्टेज हमें रहना चाहिए। वो कहाँ पे मिलेगा, जहाँ पे आपका 5 पिन का छोटा सा रेगुलेटर आईसी होता है उसके आसपास जो यहाँ पे देखिए एक छोटा सा लगा हुआ है यहाँ पे कॉयल, इस कॉयल के अंदर आपको 1.2 वोल्ट मिलना चाहिए। ये क्या होता करता है कि ये हमारा जो सीपीयू है यानी कि मेन प्रोसेसिंग जो यूनिट होता है उसको पावर देने का काम करता है। तो आपको ये भी चेक करना पड़ेगा। ये था हमारा तीसरा वोल्टेज यानी कि मोस्ट कॉमन वोल्टेज। रिपेयरिंग के दौरान आपको ये भी वोल्टेज चेक करना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों IO chip voltage, IO chip voltage आपको सभी motherboard के अंदर देखने को नहीं मिलता है।
वो वही motherboard के अंदर मिलेगा जिसके अंदर अलग से आईओ चिप लगा होता है। क्योंकि दोस्तों जितने भी हमारा यूनिवर्सल टाइप का motherboard होता है, चाहे वो ये रहा, ये रहा और ये रहा, तो इस टाइप के motherboard के अंदर अलग से आईओ चिप लगा नहीं होता है। आईओ चिप का जो भी सर्किट होता है वो सारे सर्किट इस प्रोसेसिंग यूनिट के अंदर ही इनबिल्ट रहता है, इसलिए इसके हमें अलग से वोल्टेज की जरूरत नहीं पड़ती है आईओ चिप का। लेकिन अगर आपके motherboard के अंदर आईओ चिप अलग से लगा हुआ है जो इनपुट आउटपुट पेरिफेरल डिवाइस को एक साथ कनेक्टेड करता है, उसको बोला जाता है आईओ चिप। अगर आपके motherboard के अंदर वो चिप लगा हुआ है तो उसके लिए आपको 3.3 वोल्ट या 5 वोल्ट आपको मेजरमेंट करना पड़ेगा। आपको देखना पड़ेगा कि आपके motherboard के अंदर जो आईओ चिप लगा हुआ है वो आईओ चिप कितने वोल्टेज के अकॉर्डिंग काम करता है, उसका जो बायसिंग वोल्टेज कितना होता है वो आपको पहले मालूम करना होगा और उसके अकॉर्डिंग आपको टेस्ट करना पड़ेगा इनपुट वोल्टेज। क्योंकि अगर इनपुट वोल्टेज आईओ चिप को नहीं मिलेंगे तो वो चिप जो है काम नहीं करेगा। उसके दौरान तो आपको डिस्प्ले पे तो दिखाई देगा सब कुछ, लेकिन आपका जो इनपुट जो भी करोगे यहाँ पे आप ये भी सिग्नल दोगे वो आपको डिस्प्ले पर नहीं दिखाएगा। तो ये समस्या आपको देखने को मिलेंगे जिसके अंदर अलग से आईओ चिप लगा होता है। और ये बहुत ही सिंपल सा काम है इस टाइप का motherboard को रिपेयर करना, क्योंकि इसके अंदर ऐसा कोई भी आईसी नहीं लगा होता है। उसके बाद दोस्तों हमारा अगला जो मोस्ट कॉमन वोल्टेज होता है रैम वोल्टेज। रैम वोल्टेज दोस्तों क्या होता है कि बहुत सारे अलग अलग वर्जन का रैम होता है, D D R one, D D R two, D D R three, D D R four आपने देखा होगा। ये होता है जनरेशन के हिसाब से वो हमारा जो रैम है वो लगाया जाता है। तो हमारे पास जितने भी आज तक हमारे motherboard के अंदर रैम लगा हुआ आ रहे हैं सभी के अंदर, मतलब अभी तक मैक्सिमम टीवी के अंदर मैंने देखा उसके अंदर D D R two RAM लगा होता है, जिसका वोल्टेज होता है 1.8, जो कि रैम वोल्टेज 1.8 आपको कहाँ पे मिलेंगे, यहाँ पे हमारा एक ट्रिपल वन एट का आईसी लगा होता है, उस आईसी के अंदर आपको देखने को मिलेंगे रैम वोल्टेज। यहाँ पे देखिए ट्रिपल वन एट का आईसी लगा हुआ है। तो ये जो हमारा ट्रिपल वन एट का आईसी लगा हुआ है, ये आईसी काम करता है दो आउटपुट निकालने के लिए। यहाँ से आपको 3.3 वोल्ट एंड 1.8 वोल्ट आउटपुट निकलेगा। ये कहाँ पे जाता है, ये जाता है हमारा बायोस आईसी पे और उसके साथ ही साथ हमारा रैम वोल्टेज के लिए काम करता है। तो ये अगर ख़राब हो जाएंगे तो आपका motherboard ऑन नहीं होगा और आपका motherboard जो है स्टैंड बाय का प्रॉब्लम आएंगे। तो आपको ये भी चेक करना पड़ेगा जो रैम वोल्टेज है वो 1.8 मौजूद है या नहीं। अगर आपके motherboard के अंदर डी डी आर वन या D D R three four लगा हुआ है तो उसके अकॉर्डिंग आपको वोल्टेज चेक करना पड़ेगा। मान लीजिए आपके motherboard के अंदर डी डी आर थ्री जो है रैम लगा हुआ है तो उसका जो रैम वोल्टेज होगा वो 1.5 वोल्ट होगा, या डी डी आर लगा हुआ है रैम, तो उसके लिए आपको जो वोल्टेज चेक करना होगा वो 1.2 वोल्टेज होगा डी डी आर फोर रैम के लिए। लेकिन हमारे इस टाइप के motherboard के अंदर डी डी आर टू रैम लगा होता है। अगर डी डी आर थ्री फोर लगाने जाएंगे तो इस टाइप का motherboard का जो कॉस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएंगे, उस रैम का जो जनरेशन होता है उसको बढ़ाने से। तो ये भी आपको चेक करना पड़ेगा रैम वोल्टेज। उसके बाद दोस्तों अगला जो हमारा वोल्टेज होता है वो रोम वोल्टेज। ये दोस्तों काफ़ी बार हमें मिसिंग देखने को मिलता है जो रोम वोल्टेज होता है, और वो मिसिंग वोल्टेज इसीलिए देखा देखने को मिलता है तो यहाँ पे जब हमारा ट्रिपल वन एट आई सी खराब हो जाती है, जिसकी वजह से हमारा जो वोल्टेज है वो उसका फ्लैक्चुएशन होता है और वो प्रॉपर वोल्टेज हमारा बायोस आईसी पे नहीं जा पाता है, जिसके बाद हमारा जो टीवी का motherboard होता है वो स्टैंड बाई मोड में चला जाता है, जिसको रोम वोल्टेज या बायोस आईसी का जो वोल्टेज होता है, बायोस वोल्टेज भी आपको बोला जाता है, जिसका वैल्यू होता है 3.3 वोल्ट। तो वो आपको कहाँ पे देखने को मिलेंगे, यहाँ पे देखिए मैंने आप लोगों को पहले ही बताया, यहाँ पे ट्रिपल वन एट आईसी लगा हुआ है इस motherboard के अंदर, जिसका नंबर है टी आर एटी थ्री आठ सौ सोलह। उसके बाद हम इसकी बात करें तो टी फिफ्टी सिक्स पी एच छः सौ इकहत्तर, इसका भी एक ट्रिपल वन एट आईसी लगा हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद इस motherboard के अंदर भी एक ट्रिपल वन एट आईसी लगा हुआ है। अगर इसके अंदर बात करें तो इस टाइप का motherboard के अंदर देखिए ट्रिपल वन एट के जगह यहाँ पे ट्रिपल वन सेवन दो आईसी लगाया गया है, जो कि दो अलग अलग टाइप का वोल्टेज जो निकालेंगे। इनपुट होगा 5 वोल्ट और आउटपुट में आपको 1.8 वोल्ट के लिए एक अलग रेगुलेटर लगा हुआ है और 3.3 वोल्ट के लिए एक अलग रेगुलेटर लगा हुआ है। तो ये दोनों रेगुलेटर का काम इस टाइप के motherboard के अंदर एक ही आईसी के द्वारा कराया जाता है। यहाँ पे जो ट्रिपल वन एट आईसी लगाया जाता है, इसी के जरिए आउटपुट में 1.8 वोल्ट और 3.3 वोल्ट हमें देखने को मिलता है। अगर आपके टीवी के अंदर इस टाइप का motherboard लगा हुआ है तो उसके अंदर आपको दोनों अलग-अलग से चेक करना पड़ेगा, जो खराब होंगे उसका आपको रिप्लेस करना पड़ेगा, या कोई भी अगर पॉइंट आपको शॉर्ट देखने को मिल रहा है तो उस शॉर्ट को आपको रिमूव करना पड़ेगा। और अब इस motherboard की अगर बात करें तो इसके अंदर भी एक ट्रिपल वन एट आईसी लगा हुआ है, जिसका आउटपुट में आपको 1.8 वोल्ट एंड 3.3 वोल्ट मिलेंगे। अगर ये आईसी खराब हो जाएंगे तो आपका motherboard जो है डेड भी मिल सकता है और स्टैंड बाई मोड अवस्था में भी आपको मिल सकता है। तो ये सारे आपको चेक करना पड़ेगा। तो ये था दोस्तों मोस्ट कॉमन जो वोल्टेज होता है एक motherboard को ऑपरेट करने के लिए, वो ये रहा। सबसे पहले मैंने क्या बताया कि मेन सप्लाई वोल्टेज वो 12 वोल्ट भी हो सकता है, 24 वोल्ट भी हो सकता है। उसके बाद अपना जो स्टैंड बाई वोल्टेज, उसके बाद सीपीयू वोल्टेज, उसके बाद आईओ चिप वोल्टेज अगर आपके motherboard में पहले से अवेलेबल है तो, उसके बाद रैम वोल्टेज और रोम वोल्टेज। ये जो 4-5 टाइप का मैंने आप लोगों को वोल्टेज के बारे में बताया, motherboard को रिपेयरिंग करते दौरान आपको इन सारे वोल्टेज को आपको याद में रखना पड़ेगा। आप चाहे तो मैंने जो वोल्टेज के बारे में बताया इन सारे वोल्टेज आप किसी जगह पे कॉपी पर लिख भी सकते हो जब आप रिपेयरिंग का काम करोगे, खास करके ये motherboard एलईडी टीवी का, तो उस समय आपको बहुत ही ज़्यादा काम पे आएंगे ये सारे इन्फॉर्मेशन। मुझे आशा है कि दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया है। अगर पसंद आया है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, अपने सारे Instagram Facebook पर भी शेयर कीजिए, ताकि बाकी लोगों को भी पता चले कि एक एलईडी टीवी का motherboard को रिपेयर करने के लिए किस किस टाइप का और कौन कौन सा वोल्टेज हमें चेक करने की ज़रूरत पड़ती है। और दोस्तों अगर आप अलग अलग बोर्ड का अलग अलग कहाँ पे वोल्टेज पॉइंट होता है, आप अगर आप इसके बारे में जानकारी लेना चाहते हो, पिक्चर्स लेना चाहते हो, तो आप हमारे वेबसाइट विजिट कर सकते हो जिसका नाम है W W W dot Dip Electronics lab dot com. वहाँ पे आपको सारे जो motherboard होता है, जितने भी अलग अलग नंबर का motherboard होता है, उसका जो टेस्टिंग पॉइंट कहाँ होता है वो आपको एक पिक्चर के जरिए मिल जाएंगे। तो हम फिर मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए wish you all the best.